नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दिवाकर दत्त शर्मा और आप देख रहे हैं discover New. तो दोस्तों हम क्या कर रहे हैं, 2015 का जो question paper है उसका ये नेक्स्ट पार्ट है। मैंने आपको इनिशियली कहा था कि मैं इसको तीन पार्ट में ख़त्म कर दूंगा, पर हो क्या रहा है दोस्तों, जो जब मैं अगर यदि तीन पार्ट में इसको ख़त्म करूँ तो क्या हो जाएगी, वीडियो की लेंथ बहुत बड़ी हो जाएगी, दो दो घंटे की वीडियो बन जाएगी। तो इतनी लंबी वीडियो जो है वो देखना लोग प्रेफर नहीं करते हैं, तो शॉर्ट वीडियोस देखना ज़्यादा प्रेफर करते हैं। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि छोटे छोटे पार्ट्स में इनको डिवाइड करूँ, तो आप मैनेज कर कीजिएगा। हो सकता है इसके पाँच या छः पार्ट भी बन जाएँ, पर आप क्या कीजिए, सभी पार्ट को देखिए, क्योंकि मैंने इन सभी पार्ट्स में क्या किया है, इस पूरे question paper को अच्छे से सॉल्व करवाया। तो लास्ट टाइम हम क्वेश्चन नंबर 90 तक पहुँच गए थे, अब 91 से हम आज शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 91 क्या कह रहा है, tell the highest number of three digits which can not be divided by two. तो तीन अंकों की ऐसी बड़ी से बड़ी संख्या बतानी है आपको जिसे हम दो से भाग नहीं कर सकते। तो यदि आप ऑप्शन सी देखेंगे, इसके लास्ट में क्या है, इस, इस नंबर के लास्ट में ज़ीरो है, तो कोई भी संख्या जिसके अंत में ज़ीरो हो या कोई इवन नंबर हो वो दो से भाग हो जाती है। पर क्वेश्चन क्या कह रहा है, आपको वो संख्या छांटनी है जो दो से भाग नहीं होती, और कैसी संख्या होनी चाहिए, वो सबसे बड़ी संख्या होनी चाहिए नीचे दिए गए ऑप्शंस में से। तो सी ऑप्शन तो सीधा ही निगलेक्ट हो गया। अब बचते कितने ऑप्शन है, एक दो तीन ऑप्शन बचते हैं। इन तीनों ही ऑप्शन में देखेंगे आप लास्ट में क्या है, ऑड नंबर है। ऑड नंबर कौन सा, नौ। तो ये नौ तो दो से भाग नहीं होता, इसका मतलब तीनों के तीनों ऑप्शन दो से भाग नहीं होंगे। अब ये तीनों तो आंसर आपके नहीं है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि सबसे बड़ा ऐसा नंबर फाइंड करना है, बड़े से बड़ा नंबर जो दो से भाग ना हो। तो इन तीनों में सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, नौ सौ निन्यानवे। सही उत्तर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। अब पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नाइन्टी टू क्वेश्चन क्या कह रहा है, there were monkeys and pigeons and there were twenty heads and forty eight feets, how much how many monkey and pigeon were there. ये क्या कह रहा है दोस्तों, आ, ये क्या क्या इन्फॉर्मेशन दी है, पहली बात मैं बात करूं कि क्या इन्फॉर्मेशन गिवन है। हमारे पास इन्फॉर्मेशन गिवन है, हेड्स की इन्फॉर्मेशन गिवन है और फीट की इन्फॉर्मेशन गिवन है। इस हेड और फीट के इन्फॉर्मेशन से हमें क्या करना है, हमें पता करना है कि वहाँ पे एक्चुअली कितने पिजन हैं और कितने मंकीज हैं। तो इस टाइप के जब भी कोई क्वेश्चन आते हैं आपको कहाँ से सॉल्व करने होते हैं, उनको ऑप्शन से सॉल्व करना होता है दोस्तों, ठीक है। तो आ, किस तरह से सॉल्व करेंगे, पहली बात, सबसे पहले बात करते हैं फर्स्ट ऑप्शन की। फर्स्ट ऑप्शन की बात करते हैं तो ये क्या कह रहा है कि वहाँ पे बारह पिजन्स हैं और आठ मंकीज़ हैं। तो यदि मैं दोस्तों बात करूँ मंकीज़ की, मंकी के कितना हेड होगा, हेड तो उसका एक ही होगा और फीट कितने होंगे उसके, चार, ठीक। यदि मैं पिजन की बात करूँ उसका हेड कितना होगा, एक, और फीट कितने होंगे, दो। लग गया पता। तो अब अब इस अब देखते हैं आगे क्या किस तरह से सॉल्व करेंगे। तो या ये क्या कह रहा है यहाँ पे कि वहाँ पे ट्वेल्व पिजन्स हैं और आठ मंकी हैं। यदि वहाँ पे ट्वेल्व पिजन्स हैं और आठ मंकी हैं तो हेड कितने होंगे टोटल, पहले हेड का कैलकुलेट कर दो। तो हेड तो टोटल वहाँ ट्वेंटी होंगे, बारह आठ बीस। तो मतलब हेड वाली जो कंडीशन यहाँ पे कह रहा है कि वहाँ पे ट्वेंटी हेड्स है, हेड वाली कंडीशन यहाँ पे सेटिस्फाई हो रही है। अब बात करते हैं फीट वाली कंडीशन, क्या फीट वाली कंडीशन यहाँ सेटिस्फाई हो रही है, देखते हैं। तो ये क्या कह रहा है, ट्वेल्व पिजन्स है वहाँ पे, सॉरी ये कह रहा है कि वहाँ पे ट्वेल्व पिजन्स हैं। ट्वेल्व पी का मतलब ट्वेल्व पिजन्स। यदि ट्वेल्व पिजन्स हैं इसका मतलब कितने फीट होंगे? देखिए ट्वेल्व पिजन्स है और हर फिज हर पिजन के कितने फीट होते हैं? दो, तो बारह दूनी कितने हुए? चौबीस। तो वहाँ पे कितने आ, कितने फीट होंगे पिजन के? पिजन के फीट होंगे चौबीस। सिमिलरली यदि मैं बात करूँ मंकी की, तो मंकी कितने हैं? एट मंकी। एट एम का मतलब एट मंकी है। अच्छा सॉरी एट मंकी, ओके। यदि एक मंकी, एट मंकी है वहाँ पे और एक मंकी के कितने पैर होते हैं? चार, चार पैर होते हैं, तो टोटल कितने फीट हो गए मंकी वाले? तो मंकी वाले फीट हो गए थर्टी टू। यदि मैं टोटल फीट्स को सम कर दूं तो कितने होंगे? चार दो छः, तीन दो पाँच, छप्पन। तो फीट कितने हुए? छप्पन। देखिए दोस्तों फर्स्ट वाले कंडीशन, फर्स्ट वाले ऑप्शन की बात करूं तो यहाँ पे हेड तो बीस आ रहे हैं जो कि आने भी चाहिए, पर फीट कितने आ रहे हैं? छप्पन फीट आ रहे हैं, फिफ्टी सिक्स फीट्स आ रहे हैं। पर फीट हमें कि, हमने कितने गिवन है क्वेश्चन में? फोर्टी एट फीट फीट्स। मतलब फर्स्ट ऑप्शन क्या है आपका? करेक्ट नहीं है। अब मैं बात करता हूँ ऑप्शन नंबर बी की, ठीक है। आप देखिए दोस्तों प्रैक्टिस के आप साथ साथ जब आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी तो आप जल्दी से इन क्वेश्चनों को सॉल्व कर सकते हैं, अपनी स्पीड आपकी प्रैक्टिस के साथ बन जाती है। तो दूसरा क्वेश्चन है सोलह पिजन्स हैं और चार मंकी है। यदि सोलह पिजन्स हैं इसका मतलब उनके फीट्स कितने हुए? सोलह मल्टीप्लाइड बाय टू, ठीक है, क्योंकि एक पिजन के दो पैर होते हैं तो सोलह दूनी हो गए बत्तीस। सिमिलरली अगर चार मंकीज़ हैं तो ये चार मंकीज़ हैं और एक मंकी के कितने पैर हैं? चार, तो चार चौके कितने हो गए? सोलह। तो यदि अब पैरों को ऐड करता हूँ छः दो आठ और तीन एक चार। अब देखो यहाँ पे दोस्तों फीट कितने आए? अड़तालीस फीट आ गए, ठीक है, अड़तालीस फीट है। और सिमिलरली सोलह और चार कितने होते हैं? सोलह पिजन के कितने हेड होंगे? सोलह, और चार मंकी कितने हेड होंगे? चार, तो सोलह चार बीस, तो हेड भी आए बीस और फीट कितने आए? फोर्टी एट। तो इस तरह से हम क्या करेंगे, ऑप्शन से इन टाइप इस टाइप के क्वेश्चन को हम सॉल्व कर सकते हैं। देखिए आप देखेंगे दोस्तों काफ़ी रिपीट होते हैं इस टाइप के क्वेश्चन, आपको देखेंगे आगे भी देखोगे जब हम फर्दर question paper सॉल्व करेंगे इस टाइप के क्वेश्चन आपको रिपीट होंगे। तो इस अप्रोच के साथ आप इन क्वेश्चंस को सॉल्व वहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 93 की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 93 क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर 93 कह रहा है देखो दोस्तों कि फाइंड ऑड मीन आउट, की जो ऑड आपको यहाँ पे लग रहा है उसको आपने फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे आपको बहुत से ऑप्शन दे रखे हैं, cod, shark, whale, herring, shark या फिर राइनोसोरस। तो देखिए दोस्तों ये सारे के सारे यहाँ पे क्या है, ये सारी की सारी मछलियाँ हैं एक्सेप्ट राइनोसोरस के। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अब देखो दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर जो 94 है ये यहाँ पे इनका मिसप्रिंट हो, हो चुका है इस बुक का, क्या है ये मिसप्रिंट है और मिस्टेक है। तो एक्चुअली ये क्वेश्चन क्या है, ये क्वेश्चन है square root of 0.25, square root of 0.25 क्या होगा, ये क्वेश्चन है बेसिकली, ठीक है। तो आपको पता है दोस्तों स्क्वायर रूट ऑफ 0.25 क्या होगा, क्या आप बता सकते हैं? तो देखिए इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले इस इसको सॉल्व करने से पहले हम क्या करते हैं, एक बार देखते हैं। थोड़ा सा मैं क्या करता हूँ, थोड़ा सा यहाँ पे स्पेस क्रिएट कर देता हूँ। इससे इसको सॉल्व करने से पहले देखते हैं दोस्तों कि स्क्वायर रूट, यदि मैं बात करूँ 49 का, 49 का स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा, 49 का स्क्वायर रूट हो जाएगा सात। क्यों सात इसका स्क्वायर रूट होगा ये ये देखते हैं। और साथ ही क्यों होगा स्क्वायर रूट, ये बेसिकली दोस्तों सात इसका स्क्वायर रूट नहीं होगा, इसका स्क्वायर रूट होगा प्लस माइनस सेवन। अब ये प्लस माइनस स्क्वायर रूट के जब हम स्क्वायर रूट करते हैं किसी डिजिट का तो प्लस माइनस क्यों लिखते हैं, पहले तो इस फैक्ट का आपको पता होना चाहिए। तो प्लस माइनस क्यों लिखते हैं दोस्तों, देखते हैं। तो सेवन का स्क्वायर रूट होने का मतलब क्या है, मतलब फोर्टी नाइन का स्क्वायर रूट सेवन है, इसका क्या मतलब है कि seven into seven forty nine होते हैं, ऐसे ही तो करते हैं हम स्क्वायर रूट को, ठीक है। तो सेवन मतलब फोर्टी नाइन का स्क्वायर रूट सेवन है, इसका मतलब क्या हुआ, seven into seven is equal to forty nine. और सिर्फ सात और सात गुना सात ही फोर्टी नाइन नहीं होते, माइनस सेवन गुना माइनस सेवन यदि आप करेंगे तब भी फोर्टी नाइन ही मिलेगा। तो यहाँ आप देख रहे हैं दोस्तों कि यदि मैं नेगेटिव कोई नेगेटिव दोनों के दोनों डिजिट को या तो नेगेटिव लूँ या दोनों के दोनों डिजिट को पॉजिटिव लूँ, तो इन दोनों ही केसेस में आपको उत्तर क्या मिलेगा, हमेशा ही फोर्टी नाइन मिलेगा। इसलिए हम क्या करते हैं, जो स्क्वायर रूट ऑफ, जैसे कि जो स्क्वायर रूट है जब हम उसको लिखते हैं तो प्लस माइनस वहाँ पे लगाते हैं। क्यों? क्योंकि ये ये रिप्रेजेंट करता है कि माइनस, जैसे कि स्क्वायर रूट ऑफ फोर्टी नाइन है, ये ये क्या रिप्रेजेंट, इसका स्क्वायर रूट क्या होगा, प्लस माइनस सेवन। क्यों लिखते हैं प्लस माइनस सेवन? ये रिप्रेजेंट करेगा कि यदि आप प्लस वाले में, यदि मतलब दोनों, यदि दोनों दोनों आप प्लस में सेवन लोगे और उनको दोनों को मल्टीप्लाई करोगे वो भी आपको फोर्टी नाइन देगा। यदि आप दोनों माइनस के टर्म लोगे, minus seven into minus seven, वो भी आपको फोर्टी नाइन देगा, ठीक है। तो अब देख लेते हैं इस टाइप के क्वेश्चन को कि किस तरह सॉल्व करना है। ये वाला कॉन्सेप्ट मैंने क्यों बताया दोस्तों, मैं अभी बताता हूँ आपको मैंने क्यों बताया। अब देखते हैं जीरो पॉइंट टू फाइव का स्क्वायर रूट क्या होगा, तो इसका स्क्वायर रूट क्या होगा, इसका स्क्वायर रूट होगा zero point zero five, zero point zero five. क्यों? क्योंकि जीरो पॉइंट जीरो फाइव को जब आप दो बार मल्टीप्लाई करोगे तो उस, उसको दो बार मल्टीप्लाई करने के बाद आपको क्या मिलेगा, जीरो पॉइंट टू फाइव मिल जाएगा, ठीक है। तो इसका स्क्वायर रूट क्या होगा, zero point zero five, zero zero सिर्फ जीरो पॉइंट जीरो फाइव नहीं होगा दोस्तों, प्लस माइनस भी इसके साथ लगेगा। क्या लगेगा, प्लस माइनस भी लगेगा। इस, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा आप। तो यहाँ इसका जो सही उत्तर है, यहाँ चारों के चारों ऑप्शन में आपके पास जो है सही उत्तर नहीं दिया हुआ है। तो सही उत्तर कहाँ दिया है, जैसे मैंने कहा था कि मैं दो question paper साथ साथ कंपेयर करके चल रहा हूँ, ठीक है। अब दूसरे question paper को थोड़ा सा देख लेते हैं दोस्तों। यदि मैं इस question paper की बात करूँ, ओके, यदि मैं इस क्वेश्चन के पेपर की बात करूँ तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 94 दिख रहा होगा, square root of 0.25 is equal to, ये क्या कह रहा है यहाँ पे 0.05। अब हो सकता है दोस्तों आपके पास ऑप्शन दिया हो केवल 0.05, या फिर आपके पास उत्तर दिया हो, ऑप्शन में दिया हो प्लस माइनस 0.05। यदि आपके पास ऑप्शन में देता है वो प्लस माइनस 0.05 और 0.05, ये दो अलग अलग ऑप्शन है मान लीजिए, तो आपको उस समय किस पे टिक करना है, प्लस माइनस वाले के साथ आपको जाना है। क्यों? क्योंकि मोर अप्रोप्रिएट आंसर आपका कौन सा वाला हो जाएगा, प्लस माइनस वाला हो जाएगा। आई होप दोस्तों आपको समझ आ गया होगा। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है फोटोग्राफिक कैमरा परमानेंट इमेज। जैसे कि फोटोग्राफिक कैमरा रिलेटेड है परमानेंट इमेज से, similarly similarly human eye is related to, ठीक है। यहाँ पे करना इस टाइप के क्वेश्चन में आपको क्या करना होता है दोस्तों, आपको रिलेशन फाइंड आउट करने होते हैं। आपको एक रिलेशन गिवन होता है, जैसे यहाँ पे दिया है फोटोग्राफिक कैमरा और परमानेंट इमेज, ये एक रिलेशन आपको दिया हुआ है। अगला रिलेशन आपने क्या करना है, खुद से इस्टेब्लिश करना है। ह्यूमन आई is dash. तो यहाँ पे photographic camera permanent image, human eye temporary image. अब आप कहेंगे कि टेम्परेरी इमेज क्यों? क्योंकि दोस्तों आप जो भी देखते हो photo photographic camera permanent image देता है। परमानेंट इमेज का मतलब है आप क्या कर सकते हो, उसकी हार्ड कॉपी रख सकते हो अपने पास, कहीं भी चिपका सकते हो कमरे में पिक्चर बना के। पर जो आप आँखों से देखते हो उसकी आप क्या कर सकते हो, उसकी आप ऐसी प्रिंट आउट नहीं निकाल सकते उसका, ठीक है। तो उसकी वो कि, किस टाइप की इमेज हुई, वो हुई टेम्परेरी टाइप की इमेज। मतलब जब तक आप उसको देख रहे हो तब तक वो इमेज बन रही है आपकी आँखों में, ठीक है। इस टाइप से आप समझ सकते हो थोड़ा सा। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों, टेम्परेरी इमेज इसका मोर अप्रोप्रिएट आंसर है। यदि आप इस बुक की बात करें, इस बुक में इसका उत्तर दिया है रेटिना। रेटिना, अब रेटिना दोस्तों अगर हम थोड़ा सा सोचें रेटिना के बारे में, तो रेटिना यहाँ पे नहीं होगा। क्यों नहीं होगा दोस्तों? क्योंकि ये जो सेकंड वाला रिलेशन है ये ये डिपेंड करेगा कि किस टाइप से आपने सेकंड वाले रिलेशन को बनाना है। ये डिपेंड करेगा कि फर्स्ट वाला रिलेशन आपको क्वेश्चन में क्या गिवन है। इसका क्या मतलब हुआ कि यदि यहाँ पे दिया होता फोटोग्राफिक कैमरा और यहाँ दिया होता फिल्म, फिल्म का मतलब क्या हुआ, फिल्म वो जहाँ पे आपका जो फोटो होता है ना वो बनता है। जैसे कि आपने देखा होगा पुराने कैमरे में रील्स होते थे, नेगेटिव्स जिनको हम कहते थे। यदि यहाँ पे दिया होता फोटोग्राफिक कैमरा फिल्म, तो उसमें इसका मतलब क्या हुआ कि जो फोटोग्राफिक कैमरा में जो इमेज बनती है वो बनती है वही फिल्म पे। तो वैसे ही ह्यूमन आई में कहाँ बनती है इमेज, रेटिना पे। उस समय ये सही उत्तर होता। पर यहाँ क्या कह रहा है कि फोटोग्राफिक कैमरा से कैसी किस टाइप की इमेज बनती है भाई, परमानेंट टाइप की इमेज बनती है। तो ह्यूमन आई से किस टाइप की इमेज बनेगी, टेम्परेरी इमेज टाइप आपकी बनेगी। तो टेम्परेरी इमेज मुझे लग रहा है यहाँ पे मोर अप्रोप्रिएट है। और जो मैंने दूसरे question paper में भी देखा वहाँ पे भी यहाँ उस, इसका उत्तर क्या दिया था, टेम्परेरी इमेज दिया था दोस्तों, ठीक है। अब इसके बाद आता है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये थोड़ा सा मैं आपको रब कर देता हूँ क्योंकि इसके लिए मैं थोड़ा सा यूज़ करने वाला हूँ, थोड़ा यहाँ पे मेरे को राइटिंग करनी पड़ेगी नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, तो थोड़ा सा रब कर लेता हूँ। ओके, अब अब देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। ये आपके पास, आपके पास देखो दोस्तों पीडीएफ मैंने नीचे प्रोवाइड करवा दी। आप साथ साथ यदि आपको यहाँ पे थोड़ा छोटा दिख रहा है अपने मोबाइल फ़ोन में क्वेश्चंस, तो आप क्या कर सकते हैं, पीडीएफ से देख सकते हैं क्वेश्चंस को, ये कोई बड़ी बात नहीं है। तो इस टाइप के क्वेश्चन को आपको किस तरह से डील करना है, two position of a dice are shown, ये डाइस टाइप के क्वेश्चन आपको किस तरह से सॉल्व करने हैं दोस्तों, मैं इनको आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे क्या दिया है आपको, ये डाइस दिया है ये। अब आप बोलेंगे ये किस तरह का डाइस है, ये आपको जो डाइस है ये खोल करके दिया हुआ है। खोल करके दिया, इसका क्या मतलब हुआ, देखो आपको इतना तो पता होगा दोस्तों कि एक जो डाइस होता है उसके वो क्या होता है, क्यूब टाइप का होता है और उस पर छः नंबर लिखे होते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, या डॉट्स बने होते हैं या पे उसमें नंबर लिखे होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या कर देता हूँ, एक क्या कर रहा हूँ, एक छोटा सा डाइस बना रहा हूँ, ठीक है, ऐसे डाइस बना रहा हूँ, ओके, ऐसे ऐसे और ये, ठीक है दोस्तों, ये हमारा डाइस बन गया यहाँ पे। अब ये क्या कह रहा है, आपको क्या ध्यान देना है इस क्वेश्चन में, फर्स्ट और थर्ड ये हमेशा क्या करेंगे, पेयर बनाएँगे, और सेकंड और फोर्थ क्या बनाएँगे, पेयर बनाएँगे। अब ये पेयर बनाने का क्या मतलब हुआ, अब पेयर बनाने का मतलब मैं आपको बताता हूँ दोस्तों। देखो जो ये वाली साइड है ना इस डाइस की, कौन सी, ये वाली साइड, ठीक है, ये वाली साइड, ठीक है। इस साइड को मैं नाम क्या देता हूँ, इस साइड को मैं नाम देता हूँ फर्स्ट साइड, ठीक है। और ये नीचे वाली साइड कौन सी, एक मिनट लिख लेता हूँ थोड़ा सा, ये नीचे वाली साइड दोस्तों, ठीक है। इस साइड को क्या नाम दे रहा हूँ, इस साइड को दे रहा हूँ सेकंड, ठीक। और ये ये वाली साइड, ये वाली, ठीक है, इस इसको क्या दे रहा हूँ मैं नाम, ओके एक मिनट, ओहो ये तो सारा ही मिट गया, एक मिनट में थोड़ा सा इसको ना एक बार फिर से ड्रॉ कर देता हूँ। ओके, तो मतलब ये वाला रीजन दोस्तों, ये वाला रीजन, ठीक है, ये वाला रीजन, इसको मैं नाम देता हूँ थर्ड साइड, ओके। और ये ऊपर टॉप वाला रीजन, इसको देता हूँ मैं फोर्थ साइड, ठीक है। ये चार साइड्स हैं। अब ये आगे वाला, फ्रंट वाला और बैक वाला, इसको मैंने कोई नाम नहीं दिया है, मैंने सिर्फ चार चार फेसेस, क्योंकि छह फेसेस होते हैं दोस्तों एक डाइस में, ठीक है। अब ये यहाँ पे जो फर्स्ट और थर्ड मैंने कहा आपको, ये फर्स्ट और थर्ड मतलब फोर और वन, इसका क्या मतलब होता है, फर्स्ट और थर्ड के बीच रिलेशन है, क्या रिलेशन है कि फर्स्ट के ऑपोजिट फेस में क्या होगा, थर्ड वाला, थर्ड वाला होगा। इसका मतलब क्या हुआ, फर्स्ट को यदि मैं यहाँ मान लूँ तो यहाँ पे क्या लिखा जाएगा फर्स्ट वाले फेस में, यहाँ पे लिखा जाएगा, यहाँ पे लिखा जाएगा चार, और ये एक कहाँ लिखा जाएगा, जस्ट इसके ऑपोजिट वाले फेस पे, ये ये तीसरा वाला फेस इसका ऑपोजिट है, तो यहाँ पे क्या लिख लेता हूँ, एक लिख लेता हूँ, लिख लिया। यहाँ पे चार लिखा, यहाँ पे एक लिखा, और सेकंड और फोर्थ रिलेटेड है। सेकंड और फोर्थ कैसे रिलेटेड है, सेकंड और फोर्थ भी सिमिलरली ऐसे रिलेटेड है। सेकंड में जो मैं लिखूंगा, जो फोर्थ वाला होगा उसके मेरे को ऑपोजिट फेस में लिखना होगा। अब देखो दोस्तों, ये ये जो सेकंड और फोर्थ वाले में है ना, यहाँ पे थोड़ा सा इस, इसमें आपको ध्यान से काम करना है। किस तरह से काम करना है, ये फोर और फाइव का मतलब क्या है, अब आपने फर्स्ट वाले में देखा सिर्फ चार ही गिवन था आपको, खाली एक डिजिट गिवन था, इसीलिए आप एक फेस पे खाली एक डिजिट लिख पाए। पर सेकंड फेज जो है यहाँ पे या तो छः आप लिख सकते हो या आप पाँच लिख सकते हो। सिमिलरली जो फोर्थ वाला फेस है वहाँ या तो आप छः लिख सकते हो या आप तीन लिख सकते हो। अब देखो दोस्तों कि आएगा क्या वहाँ पे, कि वहाँ पे हम एक्चुअली लिखेंगे क्या, ठीक है। ये किस बात पे डिपेंड करेगा, ये आप देखेंगे सेकंड और फोर्थ वाली में एक चीज़ कॉमन है, वो है ये छः, वो क्या है, ये छः है, वो दोनों में कॉमन है। अब मैं क्या करता हूँ, सेकंड वाले फेस पे लिख लेता हूँ मैं छः, लिख लिया दोस्तों मैंने छः। यदि मैंने सेकंड वाले फेस पे छः लिखा तो देखो मैं एक्चुअली सेकंड वाले फेस पे क्या क्या लिख सकता था, या तो मैं छः लिख सकता था या मैं पाँच लिख सकता था, ये दो मेरे पास पॉसिबिलिटी थी, दो में से मैं कुछ भी लिख सकता था, पर मैंने लिखा क्या, मैंने लिखा छः, ठीक है, लिख लिया छः। क्यों लिखा मैंने छः, क्योंकि ये यहाँ सेकंड वाले में और फोर्थ वाले में रिपीट हो रहा था ये वाला वर्ड, तो इसे मैंने सेकंड में फिक्स कर दिया इसको छः। अब देखो क्योंकि मैंने सेकंड में फिक्स छः कर दिया है तो और फोर्थ में मैं क्या क्या लिख सकता हूँ, फोर्थ में मैं या तो सिक्स लिख सकता हूँ या मैं थ्री लिख सकता हूँ। अब फोर्थ वाला ये है ना, यहाँ पे, ओ सॉरी, तो फोर्थ पे फोर्थ पे मैं क्या लिख सकता हूँ, या तो मैं सिक्स लिख सकता हूँ या मैं थ्री लिख सकता हूँ। अब देखो दोस्तों अगर मैं छः लिखूँ, छः तो यहाँ लिख नहीं सकता। क्यों नहीं लिख सकता दोस्तों मैं यहाँ पे छः? क्योंकि एक डाइस में एक दो तीन चार पाँच छः रिपीट नहीं होते हैं वो, ठीक है, वो रिपीट नहीं होते हैं। तो अब मैं छः तो यहाँ पे लिख, फोर्थ वाले में फेस में मैं छः तो लिख नहीं सकता, तो लिख क्या सकता हूँ मैं फिर उसके बाद मैं सिर्फ तीन बचता है जिसको मैं लिख सकता हूँ। तो यहाँ पे क्या लिखेगा लिखूंगा मैं तीन, यहाँ पे क्या लिखूंगा मैं तीन। अब जो दोस्तों आई होप आपको क्या होगा, ये किस तरह से मैंने लिखे हैं वो आपको समझ आ गए होंगे। अगर आपको समझ नहीं आए हैं तो आप फिर से रिपीट करके इस वीडियो को देखिए, आपको बिल्कुल अच्छे से समझ आ जाएंगे। अब ये क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, identify the number at the bottom when top is three. Identify the number at the bottom when top is three. अब देखिए दोस्तों आपके डाइस में टॉप में क्या चीज़ है, तीन, ऑब्वियस सी बात है, तो बॉटम में क्या है यहाँ पे इसके ऑपोजिट फेस में क्या है, छः। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से आप इस इन टाइप के क्वेश्चन को कर सकते हैं। और जैसे यहाँ पे कह रहा है कि identify the number at the at the number at the bottom when top is three, इसका मतलब ये है, ऐसा डेली ऐसा नहीं होगा कि आपके हमें इस तरह से आप अरेंज करोगे कि टॉप में ही थ्री आएगा या जो वो नंबर हमेशा टॉप में आएगा। यहाँ पे बॉटम और टॉप के कहने का क्या मतलब है कि वो ऑपोजिट फेसेस है एक दूसरे के। तो मान लो यहाँ पे तीन आता, मैं क्या, क्या पता मैं इस तरह से फर्स्ट फेस इस, इसका नाम फर्स्ट दे देता। अभी मैंने किया क्या दोस्तों, बेसिकली इस वाले फेस को फर्स्ट वाला नाम दिया, क्या पता मैं इसको फर्स्ट वाला नाम दूं। अब आपको तो ऐसा नहीं ना कह सकते कि भाई इसी को ही हमेशा फर्स्ट देना, किसी को भी दे सकते हो। तो यहाँ पे टॉप और बॉटम का क्या मतलब है कि वो दोनों क्या है, ऑपोजिट फेसेस है। तो अगर आपके कैलकुलेशन में यहाँ तीन आ रहा है तो इसके ऑपोजिट फेस पे क्या आएगा, वो क्वेश्चन वो पूछ रहा था। आई होप दोस्तों ये क्वेश्चन जो है आपको क्लियर हो गया होगा। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, तो नहीं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहा है, John is twenty year old than John is twenty year old than Ram. Ten in ten years Ram's age will be half of John's age, what is Ram's age. देखिए दोस्तों इस टाइप के क्वेश्चन बहुत ही आसान से होते हैं। अब कैसे आसान से होते हैं, पहली बात जो भी इस टाइप के क्वेश्चन होते हैं जो वो पूछते हैं ना लास्ट में, जैसे व्हाट इज राम्स एज, वो राम की एज पूछ रहे हैं, तो उस एज को हमेशा ही क्या करो आप, उस एज को लेट कर लो एक बार। ठीक है, तो क्या कर, कर देता हूँ, देखो यहाँ दोस्तों मैं लेट कर रहा हूँ, let Ram age, Ram age is, Ram age या इज नहीं लिखता हूँ, Ram age is equal to X. मैंने क्या कर दिया, एज्यूम कर दिया राम की एज को। अब एज्यूम किसकी एज को करना है दोस्तों, हमेशा ही जिसकी एज क्वेश्चन में पूछी गई है। तो यहाँ पे किसकी एज पूछी गई थी, राम की एज। तो मैंने क्या कर दिया, सबसे पहला स्टेप यही है कि आपको जिसकी एज पूछी गई उसकी एज को लेट कर देना है। तो मैंने राम की एज को लेट किया एक्स। ठीक है, अब नेक्स्ट स्टेप क्या है, इसके बाद आपको स्टेटमेंट को फॉलो करते जाना है, बस जो वो कह रहा है क्वेश्चन में वही वही फॉलो करते जाना है। अब देखो क्वेश्चन में क्या कह रहा है, वो कह रहा है कि John is twenty year older old than Ram. अब देखो मैं एज ऑफ जॉन ऐसे लिख लूं, एज ऑफ जॉन, एज ऑफ जॉन कितनी होगी, वो राम से 20 साल बड़ा है भाई, तो राम की खुद की एज कितनी है, एक्स, एक्स राम की एज है प्लस ट्वेंटी। अब प्लस ट्वेंटी क्यों किया मैंने, क्योंकि जो जॉन है वो राम से 20 साल बड़ा है। तो अब देख, देख सकते हैं दोस्तों मैंने 20 क्यों ऐड किया। तो अब ये एज जो है ये राम की एज आ गई और ये एज जो है वो आ गई जॉन की एज। अब, अब इसके बाद क्या करना है, अब देखो इसके बाद क्या होगा दोस्तों, देखो, देखो अब यहाँ पे ये क्या कह रहा है, in 10 years Ram age will be half of John age. In 10 years मतलब 10 साल बाद। अब यहाँ लिख रहा हूँ, देखो, देखो दोस्तों क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चल रहा हूँ, बाकी कुछ नहीं कर रहा हूँ। आफ्टर 10 ईयर्स, 10 ईयर्स। अब देखो 10 साल बाद की बात करता है, यदि ये 10 साल बाद की बात करता है तो अब 10 साल बाद की बात अब कर रहा है तो मैं दोनों की एज फिर से लिख लेता हूँ। तो राम, ए, राम, राम्स एज। अब देखो प्रेजेंट में, मतलब जब आपने लेट किया तो लेट कौन सी एज की आपने, जो एट प्रेजेंट उसकी एज थी, एट प्रेजेंट उसकी एज आपने मानी कि एक्स है। तो 10 साल बाद अब देखो क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, आफ्टर 10 ईयर्स, यदि एट प्रेजेंट उसकी एज एक्स थी तो 10 साल बाद राम की एज क्या हो जाएगी, एक्स प्लस टेन। अब देखो दोस्तों एक्स प्लस टेन क्यों कर रहा हूं, क्योंकि क्वेश्चन में कह रहा है वो इन 10 ईयर्स, मतलब 10 साल में, 10 साल के बाद राम की एज क्या हो जाएगी, एक्स प्लस टेन हो जाएगी। और सिमिलरली तो जो जॉन की एज है वो, वो कितनी हो जाएगी, जॉन्स एज 10 साल बाद कितनी हो जाएगी। देखिए जॉन की प्रेजेंट एज कितनी है, एक्स प्लस ट्वेंटी, तो मतलब एक्स प्लस ट्वेंटी, ये तो उसकी प्रेजेंट एज है, प्लस टेन, ये प्लस टेन क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि उसकी प्रेजेंट की एज में मेरे को 10 ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि मैं 10 साल बाद की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये क्या होगी, जॉन की एज हो गई 10 साल के बाद। अब ये क्या कह रहा है, इतने स्टेटमेंट आप समझ गए, in 10 years Ram's age will be half of John's age. अब देखो अब मेन, मेन बात इसमें अब आती है दोस्तों, ठीक है। अब क्या कह रहा है ये, अब फिर क्या बोल रहा है कि Ram's age will be half of John's age, Ram's age will be half of John's age, Ram's age will be half of John. अब देखो दोस्तों Ram's age will be half of John's age का मतलब क्या हुआ, राम्स एज लिख लो आप, एक्स प्लस टेन कितनी होगी, एक्स प्लस टेन कितनी होगी, X plus twenty plus ten divided by two. अब मैंने क्यों किया ये, क्योंकि ये क्या है यहाँ पे, ये है राम्स एज। राम्स एज कितनी होगी, Ram's age will be half of, half of John's age. John's age, John's, John की कितनी एज है, X plus twenty plus ten, ठीक है। दस साल बाद, दस साल बाद कह रहा है कि जो राम की एज होगी दस साल बाद वो जॉन की एज की आधी होगी। जॉन की एज कितनी होगी, आधी। अब, अब तो कुछ नहीं करना है, अब तो आपको सिंपल इसको सॉल्व करना है दोस्तों, ठीक। अब क्या करेंगे आप, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर दीजिए यहाँ पे, इसको इधर ले मल्टीप्लाई कर देंगे तो two into X plus ten हो जाएगा, which is equal to X plus twenty plus ten, ठीक है। तो two X plus twenty will be equal to X plus, इसको जब मैं जमा कर दूंगा ब्रैकेट हटा के तो ये हो जाएगा थर्टी, ठीक है। तो यहाँ, यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये एक्स को इधर ले आता हूँ, जब ये एक्स को इक्वल टू से इधर ले आऊँगा तो माइनस हो जाएगा, तो टू एक्स माइनस एक्स क्या हो जाएगा, थर्टी माइनस ट्वेंटी, ठीक है दोस्तों।
एक मिनट, थर्टी, ओके थोड़ा सा नीचे कर लेता हूँ। मैं, तो ये x will be equal to तीस, तीस माइनस बीस कितने हो गए, टेन। तो x की क्या वैल्यू आई, टेन। x किसकी एज है, x क्या था, हमने इनिशियली x किसे लेट किया था, x हमने लेट किया था राम की एज को। तो राम की एज जो x थी वो कितनी निकल के आई, टेन। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी टेन ईयर। तो ये देख सकते हैं दोस्तों आप इस तरह के क्वेश्चन हम किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो कोई बड़ी मुश्किल से क्वेश्चन नहीं था ये, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था। बस आपको एक बार इसका जो पैटर्न है वो समझ आ जाए कि किस तरह से इस तरह के क्वेश्चन सॉल्व होते हैं। और भी दोस्तों आप कोशिश कीजिएगा, और मैं भी कोशिश करूँगा इस और मतलब इस तरह के क्वेश्चंस और करवाने की आपको मैं कोशिश करता रहूँगा, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है 98, क्वेश्चन नंबर 98 क्या है, the number of minutes in one hour, one hour is. अब देखिए दोस्तों ये भी थोड़ा मिसप्रिंट है इस बुक में, ये इसका आंसर देता है 80 इस बुक में, स्वर्ण वाली बुक में 80 जो कि होगा नहीं है, आपको पता है कि एक घंटे में कितने मिनट होते हैं, 60 मिनट, इसका सही उत्तर है। तो 80 किस हिसाब से है कि यहाँ पे क्या होना चाहिए था, डेढ़ घंटा। यदि यहाँ पे डेढ़ घंटा होता ना तब उत्तर आना था 80। तो मतलब यहाँ पे इन्होंने मिस प्रिंटिंग एरर किया है कि यहाँ पे डेढ़ घंटा आना चाहिए था। यदि आप दूसरा question paper देखोगे जो दूसरे वाला मैंने और प्रोवाइड करवाया नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वहाँ पे डेढ़ दिया हुआ है ना यहाँ पे, तो ये इसका क्या उत्तर होगा, डेढ़ होगा यहाँ पे, ठीक है। तो समझ गए होंगे आप। ओके एक मिनट, एक मिनट, तो आप दोस्तों समझ गए होंगे कि क्या होगा इसका ना। अब देखते हैं, बढ़ते हैं अपने, ओके एक मिनट, बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या, क्या कह रहा है, cultivation is, cultivation always has. Cultivation मतलब कल्टीवेशन में हमेशा ही किस बात का पर इनमें से कल्टीवेशन के लिए सबसे इंपॉर्टेंट कौन सी चीज़ है। तो यदि आप कल्टीवेशन करना चाहते हैं दोस्तों तो सबसे ज़्यादा ज़रूरत किस चीज़ की, आपकी लैंड की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। अगर लैंड ही नहीं होगी तो कल्टीवेशन किस पे करोगे, ट्रैक्टर तो बाद में आएंगे ना, लेबर तो बाद में आएगी, स्पेड यानी कि औजार तो बाद में आएंगे। सबसे पहले तो आपके पास क्या होना चाहिए, लैंड होनी चाहिए। तो सबसे, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, सी, ऑलवेज हैज। मतलब सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, हमेशा जो होगा ही होगा कल्टीवेशन की सबसे ज़रूरी क्या है, लैंड। अब देखते हैं next question, find the value of x. देखो रेशियो और प्रोपोर्शंस वाले बहुत ही सिंपल से क्वेश्चन होते हैं। ये क्या कह रहा है कि एक्स रेशियो टू, हाँ ये किस मतलब x ratio two is twelve, twelve ratio three, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चन आपको किस तरह, किस तरह से सॉल्व करने होते हैं। देखो रेशियो का मतलब होता है डिवाइड, तो मतलब x by two is equal to twelve by three, ये सिंपल सा है दोस्तों, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चन का आपको किस तरह से लिखना है, तो ये जो आपको यहाँ पे डबल रेशियोज दिख रहे हैं, ठीक है, समानुपात इन्हें कहते हैं हिंदी में, ठीक है। तो इससे पहले वाली जो चीज़ें हैं, ये दो टर्म है, एक्स रेशो टू, रेशो का मतलब होता है डिवाइड, तो एक्स रेशो टू को इससे पहले वाले को कैसे लिखोगे आप, एक्स डिवाइडेड बाय टू, और इस समानुपात के बदले क्या लगा लोगे, बराबर आई लगा लोगे। तो उसके बाद की जो दो डिजिट है उनको कैसे लिखोगे, ट्वेल्व डिवाइडेड बाय थ्री। अब, अब क्या करना है, अब तो कुछ नहीं करना है, आपको इसको सॉल्व करना है। तो अब काट के दे लेते हैं, तीन एकम तीन, तीन चौके बारह, ठीक है। तो क्या आ गया, x by two is equal to four by one, ठीक है। अब क्या कर दो, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दो, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दो, तो कैसे होगा, तो क्या हो जाएगा, x multiplied by one is equal to, मतलब ये, ये वाली टर्म इसके साथ मल्टीप्लाई होगी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन में, ये वाली टर्म इसके साथ होगी, तो x multiplied by one is equal to four multiplied by two.
तो एक्स क्या आएगा, सॉरी, तो एक्स क्या आएगा आपके पास, फोर टू ज़ा एट, एक्स आ जाएगा आठ, तो सही उत्तर क्या हो जाएगा, आठ इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं next question, point out strange, okay wait a minute, okay so point out the strange stranger in the following line. तो आपको ऑड वन आउट करना है, इसमें भी क्या करना है, जो आपको ऑड लग रहा है इसको आउट करना है। तो sympathy, love, kindness, cruelty, large heartedness, ठीक है। तो ये सारे के सारे आप देख लेंगे पॉजिटिव से वर्ड्स हैं सारे। Sympathy is positive, love is positive, kindness is positive, large heartedness is positive. तो यहाँ पे नेगेटिव सा वर्ड क्रुएलिटी क्या है, नेगेटिव सा वर्ड है, तो सी ऑप्शन इसका हो जाएगा। क्यों, क्यों? क्योंकि आपको यहाँ पे ऑड वन आउट करना है, मतलब जो संख्या ऑड है उसको आपने फाइंड आउट करना है कि इनमें से क्या चीज़ ऑड है, ठीक है। तो complete the following, hand and nail, tooth and hand and nail and tooth and, जिस तरह से हैंड रिलेटेड है नेल के साथ वैसे ही टूथ रिलेटेड है किसके साथ, ब्रश के साथ। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, arrange the following in order. अब देखो ये क्वेश्चन भी इसमें कंप्लीट नहीं गिवन है, क्यों नहीं गिवन है? अब अरेंज द, ये कह रहा है कि इन नंबरों को आप अरेंज कीजिए, पर किस तरह से अरेंज करना है, क्या इनको असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है या डिसेंडिंग ऑर्डर में, मतलब बढ़ते हुए क्रम में अरेंज करना है या घटते हुए क्रम में, ये इसने नहीं बताया है। यदि आप ऑप्शन ए यहाँ पे देखोगे दोस्तों तो ये कौन सा क्रम है, ये बढ़ता हुआ क्रम है, मतलब असेंडिंग ऑर्डर है, ठीक है, मतलब सबसे छोटी संख्या, उससे बड़ी, उससे बड़ी और सबसे बड़ी, ठीक है। और यदि ऑप्शन सी देखोगे तो ये कौन सा ऑर्डर है, डिसेंडिंग ऑर्डर है, मतलब घटता हुआ क्रम है, यहाँ सबसे बड़ी, उससे छोटी, उससे छोटी और सबसे छोटी। तो ये दोनों ही ऑप्शन दोस्तों यहाँ पे ए और सी, इन दोनों ही ऑप्शन में क्या किया है, इन दोनों को अरेंज किया हुआ है, ठीक है, अरेंज कर रखा है इनको। तो यहाँ पे दोनों ही ऑप्शन जो आपके करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। पर इन्होंने क्वेश्चन में फिर से मैं कह रहा हूँ कि इस क्वेश्चन में क्या नहीं दिया इन्होंने, क्लैरिटी नहीं की है कि किस तरह से अरेंज करने हैं। तो इस तरह इस केस में क्या हो जाएंगे, दोनों ही ऑप्शन आपके करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो अब, अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 105 है, जैसे स्कूल रिलेटेड है रिसेप्शनिस्ट के साथ, वैसे ही प्लेस रिलेटेड है किसके साथ। मतलब जब आप स्कूल जाते हो ना, तो स्कूल पे आपको सबसे पहले कौन, कौन दिखता है, स्कूल जाते ही आप रिसेप्शनिस्ट मिलता है आपको। मतलब थोड़ा सा आपको दोस्तों लॉजिक लगाना है मुझे, मतलब जो क्वेश्चन नंबर 145 की बात करूँ अगर एक्चुअली में, तो मतलब ये, ये थोड़ा सा अजीब सा क्वेश्चन उन्होंने पूछ के रखा है। इतना अच्छा मतलब कोई एग्जैक्ट सा जो आपको लॉजिक है ना वो यहाँ पे नहीं मिल पा रहा है कि आप क्या लॉजिक लगाएं। तो मुझे भी बताइए दोस्तों, आप इस 105 में किस आंसर के साथ जाएंगे। तो अगर मैं इस, इस बुक की बात करूं, इसमें ये आंसर देता है को पैसेंजर। जैसे स्कूल रिलेटेड है रिसेप्शनिस्ट के साथ, वैसे ही प्लेस रिलेटेड है को पैसेंजर के साथ। यदि मैं दूसरी बुक की बात करूं दोस्तों, तो दूसरी बुक क्या कहती है कि जैसे स्कूल रिलेटेड है रिसेप्शनिस्ट के साथ, वैसे ही प्लेस रिलेटेड है स्टीवर्ट के साथ। स्टीवर्ट क्या होता है दोस्तों, स्टीवर्ट होता है वेटर, वेटर होता है, ठीक है। तो, तो मैं इसमें मतलब मैं खुद भी कंफ्यूजन में हूँ और मैं थोड़ा रिसर्च किया था, इसको इंटरनेट पर सर्च किया था, पर मुझे कोई एज सच कोई सही उत्तर नहीं मिला दोस्तों। तो देख लीजिएगा आप ऑप्शन ए के साथ आप जा सकते हो, मतलब इसमें मैं ज़्यादा श्योरिटी के साथ आपको नहीं कह सकता कि किसके साथ जाना है, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ 106 की। तो Titanic is related to ship, so Sukhoi is related to, जैसे टाइटैनिक रिलेटेड है शिप के साथ, मतलब टाइटैनिक किसका नाम था, देखो दोस्तों शिप, शिप का नाम था, वैसे ही सुखोई किसका नाम है, एयरक्राफ्ट का नाम है, ठीक है। Which of the following is different in the group, आपको क्या करना है, जो डिफरेंट सी चीज़ आपको यहाँ पे लग रही है उसको आपने फाइंड आउट करना है, ठीक है। एक मिनट, एक मिनट रुकिएगा। ओके, तो हम बात कर रहे थे कौन से क्वेश्चन की बात कर रहे हैं, और हम बात कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 107 की। Which of the following is different in group. तो देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको दिए हैं एडिटिंग, आपको यहाँ पे भी क्या करना है, जो ऑड वन है उसको आउट करना है, जो आपको डिफरेंट सा लग रहा है उसको फाइंड आउट करना है। Editing, picture selection, page setting and blog writing. Blog writing क्या होता है दोस्तों, आप कुछ यदि चीज़ें लिखते हो ना किसी वेब पेज पे, अपने थॉट्स लिखते हो या अपने स्टोरीज लिखते हो, ठीक है, तो अपने थॉट्स जो लिखते हो उसको बोलते हैं हम ब्लॉग राइटिंग, ठीक है। वैसे ही एडिटिंग क्या होती है और पेज सेटिंग क्या होती है, मतलब ये जो ए बी और C, A C and D option जो है ये रिलेटेड है दोस्तों किससे, लिखने से ही रिलेटेड है, मतलब एक पेज से ही रिलेटेड है। ब्लॉग राइटिंग कहाँ करोगे आप, किसी पर्टिकुलर पेज पे करोगे। वैसे ही पेज सेटिंग भी पेज से रिलेटेड है और एडिटिंग भी रिलेटेड है किससे, इस राइटिंग से। जो आप लिख रहे हो उसमें क्या पता आप एडिट करो, फॉन्ट साइज ऊपर नीचे करो, ठीक है। तो ये दोस्तों ए सी एंड डी जो तीनों के तीनों ऑप्शन है ये कहीं ना कहीं एक दूसरे के साथ रिलेटेड है। पर जो ये पिक्चर सिलेक्शन है दोस्तों, यहाँ पे पिक्चर सिलेक्शन क्या है, एक यूनिक सा है, तो मतलब यहाँ आप किसके साथ जा सकते हो, पिक्चर सिलेक्शन के साथ आप जा सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 108 की, put, put them in right order. आपको इनको राइट ऑर्डर में रखना है, टॉपिक, कंक्लूजन, बॉडी, इंट्रोडक्शन। तो देखिए दोस्तों इस बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। सबसे पहले टॉपिक होगा, सबसे पहले टॉपिक होगा, फिर टॉपिक का आपको इंट्रोडक्शन देना पड़ेगा, फिर इंट्रोडक्शन के बाद उसकी बॉडी होगी टॉपिक की, और लास्ट में क्या करेंगे उस टॉपिक को आप कंक्लूड करेंगे। तो इसका क्या ऑर्डर बनेगा, one three two four, one three two four, one three two four. तो ऑप्शन ए जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं क्वेश्चन 109 की। तो ये क्या कह रहा है यहाँ पे, अब आपको क्या करना है, ये डैश डैश जो यहाँ पे दिया है इसको फिल करना है, इस डैश को फिल करना है दोस्तों। तो इस कैसे फिल करेंगे इसको, तो यहाँ पे क्या करना है, आपको रिलेशन फाइंड आउट करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों बड़ा कमाल का रिलेशन है, यदि आप ध्यान देंगे। एक मिनट, थोड़ा सा मैं इसको ना लिख लेता हूँ, ओके ओके, थोड़ा सा मैं इसको जूम आउट कर लेता हूँ क्योंकि मुझे यहाँ पे ब्लैक ये बोर्ड यूज़ करना पड़ेगा। तो ये कह रहा है three F six G eleven I and eighteen L, three F, उसके बाद दे रहा है ये सिक्स जी, सॉरी, उसके बाद दे रहा है ये सिक्स जी, उसके बाद दे रहा है ये इलेवन आई, इलेवन आई, उसके बाद दे रहा है ये एटीन एल, एटीन एल, और कह रहा है कि इसके बाद क्या आएगा, ठीक है। सबसे पहले मैं बात कर दूँ दोस्तों अल्फ़ाबेट में अगर मैं कोई रिलेशन फाइंड को आउट करने की कोशिश करूँ, सबसे पहले मैं कोशिश करता हूँ अल्फ़ाबेट में रिलेशन फाइंड करने की। तो एफ के बाद क्या आता है, जी, जी के बाद क्या आता है एच, और एच के बाद क्या आता है आई, ठीक है। तो यहाँ पे यदि मैं बात कर दूँ तो ये जी और एच के बीच जो है इन्होंने कोई भी वर्ड में जंप नहीं लिया। जंप लेने का मतलब कोई भी इन एफ और जी में कोई भी बीच में ऐसा वर्ड नहीं आ रहा है जिन्होंने मिस किया हो। पर जी और आई के बीच में कितने वर्ड इन्होंने मिस किए, एक वर्ड मिस किया इन्होंने, ठीक है, कौन सा, एच वर्ड मिस किया। और आई और एल के बीच कितने वर्ड मिस किए, आई और आई जे के दो वर्ड मिस किए, ठीक है। तो दोस्तों ये अगर मैं वर्ड में रिलेशन की फाइंड फाइंड आउट करने की बात करूँ मतलब अल्फ़ाबेट में, तो सबसे पहले इन्होंने जीरो वर्ड मिस किए, उसके बाद एक वर्ड मिस किया, उसके बाद दो वर्ड मिस किए, और इसके बाद कितने वर्ड मिस करेंगे, ये तीन वर्ड मिस करेंगे। तीन वर्ड मिस करने का मतलब क्या है, एल के बाद क्या आएगा एम, एम के बाद क्या आएगा एन, एन के बाद क्या आएगा ओ, और ओ के बाद क्या आएगा पी। तो एम एन ओ इन तीनों ही वर्ड को ये मिस कर देंगे। उसके बाद क्या लिखेंगे पी। तो मतलब हमें ये पता चल गया कि अल्फ़ाबेटिकली तो यहाँ पे पी आएगा, ठीक है, अल्फ़ाबेटिकली तो आपको पी आएगा। तो यदि हम अल्फ़ाबेटिकली भी आपने रिलेशन फाइंड कर दिया तब भी आप सीधे सीधा आंसर के पास पहुंच जाओगे। तो आंसर क्या है, ट्वेंटी सेवन पी इसका सही उत्तर है। तो यदि आप मान लीजिए कोई दूसरा ऑप्शन भी ऐसा है, मान लीजिए एक ट्वेंटी सेवन पी है और एक ट्वेंटी एट पी है, तो उस समय आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो नंबर्स है इन नंबर्स के बीच में भी एक रिलेशन फाइंड आउट करना पड़ेगा। अब देखते हैं नंबर के बीच क्या रिलेशन बन रहा है। आप अल्फ़ाबेट में जो रिलेशन बन रहा है वो तो आप समझ गए। अब नंबर में क्या रिलेशन बन रहा है दोस्तों, तो सबसे पहले बात करता हूँ तीन और छः में कितने का डिफरेंस है, तीन का डिफरेंस है। और छः में छः और ग्यारह में कितने का डिफरेंस है, पाँच का डिफरेंस है, ठीक है। और ग्यारह और अठारह में, ग्यारह और अठारह, अठारह में कितने का डिफरेंस है, सात का डिफरेंस है। तीन, तीन और दो पाँच, पाँच और दो सात, और सात और दो नौ। तो मतलब जो अगली डिजिट यहाँ पे आएगा उस डिजिट में और इस प्रीवियस वाले डिजिट में कितने का डिफरेंस होगा, नौ का। नौ का डिफरेंस होगा। इसका मतलब अठारह और नौ कितने हुए, सत्ताईस। तो यहाँ पे क्या आएगा, सत्ताईस, मतलब क्योंकि सत्ताईस और अठारह के बीच ही कितने का डिफरेंस होगा, नौ का डिफरेंस होगा। तो यहाँ पे हमने तो सही उत्तर क्या होगा, ट्वेंटी सेवन पी इसका सही उत्तर होगा। तो यहाँ पे हमने देखा दोस्तों कि किस तरह से हम अल्फ़ाबेट में भी रिलेशन फाइंड कर सकते हैं और न्यूमेरिक में भी रिलेशन फाइंड कर सकते हैं। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, इस क्वेश्चन को जो है वो ईजिली सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। अब बढ़ते हैं अपने लास्ट क्वेश्चन की ओर, मैथमेटिकल सेक्शन के लास्ट क्वेश्चन की ओर। तो ये लास्ट क्वेश्चन भी बड़ा थोड़ा इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है दोस्तों। ये क्या कह रहा है कि as yesterday is to tomorrow so Sunday is to, कि जिस तरह से पिछला कल रिलेटेड है अगले कल के साथ, वैसे ही संडे किसके साथ रिलेटेड है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे लिखता हूँ यस्ट, वाई से लिख रहा हूँ यस्टरडे, यहाँ लिख रहा हूँ टी से टुडे, और यहाँ सॉरी क्या करता हूँ मैं यस्टरडे लिखता हूँ और यहाँ पे क्या लिखता हूँ टुमारो, टुमारो, ठीक है, यस्टरडे और टुमारो। और एक ध्यान रखिएगा दोस्तों, यस्टरडे और टुमारो के बीच में एक चीज़ और आती है, वो है टुडे, टुडे, ठीक है। तो यदि मैं यस्टरडे को एक नंबर दूं और टुडे को दो नंबर दूं और टुमारो को तीन नंबर दूं, तो यहाँ पे कर क्या रहा है, yesterday is related to tomorrow, मतलब एक रिलेटेड है तीन के साथ, एक रिलेटेड है तीन के साथ, ठीक है। Yesterday is related to tomorrow, तो so Sunday is related to Sunday, Sunday किसके साथ रिलेटेड होगा, तो संडे के बाद क्या आता है दोस्तों, मंडे, और मंडे के बाद क्या आता है, ट्यूसडे, यहाँ पे भी क्या करेगा, यदि मैं संडे को एक नंबर दूं और मंडे को दो नंबर दूं और ट्यूसडे को क्या दूं, तीन नंबर दूं, तो यहाँ पे एक किसके साथ रिलेट करेगा, तीन के साथ। बीच का जो दो है वो स्किप हो रहा है क्योंकि yesterday is related to tomorrow, मतलब टुडे वाला जो पोर्शन है, आज वाला पोर्शन ये स्किप कर रहा है क्योंकि yesterday is related to tomorrow. So similarly Sunday is related to Tuesday, Tuesday के साथ ही रिलेटेड होगा। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, ट्यूसडे, ऑप्शन ए इसका जो है सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, तो ये था दोस्तों मैथमेटिकल सेक्शन 2015 के question paper का। आई होप आपको जो ये वीडियोस मैं अपलोड कर रहा हूँ इससे काफ़ी हेल्प हो रही होगी। तो यदि आपको दोस्तों इन सभी वीडियो से हेल्प मिल रही है तो क्या कर सकते हो, आप अपने दोस्तों को भी इस यूट्यूब चैनल को रिकमेंड कर सकते हो ताकि उनकी भी जो बीएड की प्रिपरेशन है वो अच्छे से हो पाए। तो इसके बाद क्या करेंगे हम, इसके बाद जो कमीशन वाला सेक्शन है उसे करेंगे और उसके बाद हम क्या कहाँ स्विच करेंगे, उसके बाद स्विच करेंगे हम नेक्स्ट जो अपना 2016 वाला question paper होगा उस पर स्विच कर जाएंगे। इसको स्विच करने से पहले दोस्तों मैं क्या कर देते हैं, कर देता हूँ लास्ट में जो ये कंप्लीट हमने मैथमेटिकल सेक्शन किया है इसको एक बार आपको बता देता हूँ। यहाँ से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन से हैं, तो एक मिनट में आपको, एक मिनट में मैं आपको वो सभी टॉपिक्स बता देता हूँ। ओके, तो दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, एक मिनट में थोड़ा सा ना इसे, थोड़ा सा इसे मैं, ओके ठीक है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे तो यहाँ पे कितने सेक्शंस हैं हमारे पास। यहाँ पे मैंने टॉपिक लिखा है, ठीक है, ये टॉपिक है और ये क्या है हमारे क्वेश्चंस है। ठीक है, तो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं जहाँ से दोस्तों हर साल क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो है ratio and proportion, time and work, age problem, ठीक है, सॉरी टाइम एंड क्लॉक, फिर इसके बाद है टाइम एंड वर्क, उसके बाद है अल्फ़ाबेटिकल रीजनिंग, उसके बाद है डायरेक्शन, उसके बाद है कोडिंग एंड डिकोडिंग, उसके बाद है ब्लड रिलेशन, फिर है find odd mean out and उसके बाद है डाइस से रिलेटेड, उसके बाद कुछ क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं कॉमन सेंस से रिलेटेड। ठीक है, इसमें जो स्टार्टिंग वाले जो पोर्शन है दोस्तों, ये रेशो, ये कुछ ratio proportion, age, age and time, alphabet वाला, थोड़ा डायरेक्शन वाला, ये यहाँ से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं क्योंकि यहाँ से हर बार आप देखेंगे कि क्वेश्चन पूछे ही पूछे जाते हैं दोस्तों। ठीक है, तो आप क्या क्या कीजिएगा, इन सभी पोर्शंस पे आपको काफ़ी अच्छे से वर्क करने की ज़रूरत है दोस्तों। तो ठीक है, तो आई होप दोस्तों आपको ये जो हमने एनालिसिस किया है और इस question paper का, तो आपको पसंद आ रहा होगा और आपको समझ आ रहा होगा कि जो मैं पढ़ाता हूँ। यदि आप जो मेरा पढ़ाने का स्टाइल है उसमें कुछ इंप्रूवमेंट चाहते हैं या मुझे कुछ फीडबैक देना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपने थॉट्स मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।